आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो जो क्वेश्चन है हमारे पास ये है कि what is the relationshipbetweenq_p and qV। QP और क्यूवी में रिलेशन ड्राइव करना है। तो क्यूपी एंड क्यूवी में रिलेशन जो ड्राइव होगा वो होगा हमारा कहां से, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से। अब फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics को याद करो, वो क्या कहता है कि जो हीट चेंज होगी वो हमारी कितनी होगी, delta U minus delta W, delta U minus delta W, delta U minus delta W, ये वाला डेल यूज करेंगे हम लोग। तो हम क्या कह सकते हैं, हम लोग ये कह सकते हैं कि जो क्यू होगा वो क्या हो जाएगा, delta U plus P delta V। क्यों? क्योंकि डेल्टा डब्ल्यू क्या होता है, माइनस में पी डेल्टा वी, हम इतना कह सकते हैं, माइनस में P delta V minus minus plus plus P delta V, ठीक है जी। अब यही जो है delta U plus P delta V, इसको हम कहते हैं क्या, डेल्टा एच, डेल्टा एच, ठीक है जी। अब डेल्टा एच क्या हो गया, delta U plus delta PV, ठीक है जी। डेल्टा यू क्या हो गया, delta H plus delta PV, या एच को हम बोलते हैं U plus PV, U plus PV. अब देखते हैं, ठीक है जी, इतना हो गया। अब हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि delta H will be equal to delta U plus product rule लगा देंगे इसमें, प्रोडक्ट रूल लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, P delta V plus V delta V delta V delta P, V delta P. तो हमारा डेल्टा एच अब क्या हो जाएगा, delta U plus P delta V किसके बराबर है, क्यू के बराबर, किसके बराबर, क्यू के बराबर, plus V delta P, V delta P. अब हम बात कर रहे हैं किस पर, कांस्टेंट प्रेशर पर। कांस्टेंट प्रेशर पर ये वाली टर्म जीरो, कांस्टेंट प्रेशर पर भाई delta P zero, P constant है तो delta P zero, delta P zero तो डेल्टा एच हमारा किसके बराबर आ जाएगा, क्यू पी के बराबर। इसको क्या बोला, कांस्टेंट प्रेशर पर, ठीक है जी, इतनी सी बात ठीक है। अब हम देखते हैं डेल्टा एच बराबर क्या होता है, delta U plus V delta V delta P, delta U plus V delta P. अब हम किस पर बात करेंगे, अब हम बात करेंगे at constant volume, at constant volume, क्योंकि क्यूपी और क्यूवी में रिलेशन चाहिए हम लोगों को। तो डेल्टा यू बराबर क्या हो जाएगा, क्यूवी। क्यों? क्योंकि भाई कांस्टेंट वॉल्यूम पर delta V zero, delta V zero तो डेल्टा यू हमारा किसके बराबर हो जाएगा, क्यूवी के बराबर, ठीक जी, इतनी सी बात हो गई क्लियर। अब हम जानते हैं डेल्टा एच बराबर क्या होता है, delta U plus delta PV. पहले वही रिलेशन ले लेंगे, ये वाला, ये वाला रिलेशन ले लिया। पीवी इक्वल टू क्या होता है, एनआरटी, पीवी इक्वल टू एनआरटी होता है कि नहीं होता? तो डेल्टा एच बराबर किसके बराबर हो जाएगा, delta U, delta U plus delta N into R T. Delta N क्यों? क्योंकि हमारा जो सिस्टम है वो हमारा रिएक्टिव है, तो चेंज इन नंबर एन में हम, एन में हमारा चेंज होगा। तो डेल्टा एच पर हमने क्या, क्या डेल्टा एच हमने क्या निकाला था, क्यूपी, और डेल्टा यू हमने क्या निकाला था, QV. Delta U QP plus QV plus delta N into R T, यही रिलेशन आ गया किस किस के बीच में, QP और QV के बीच में। बहुत आसान है, बस हमें स्टेप से चलते जाना है, स्टेप से।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।